हेलो से स्टुडेंट वेलकम बाक टुन नी वीडियो तो आज मैं फिर से फिजिक्स के मास पुली प्रॉब्लम को सॉल्व करने का बहतरी इंट्रीक लेकर आहा हूं अगर आपने इसको सीख लिया तो मास पुली के जो सिंपल प्रॉब्लम होते हो उसे आसानी से अप्रोच कर ले जाएंगे तो चलिए देखते हैं तो मास पुली प्रॉब्लम कुछ ऐसे दिया होता है ना इसका कोई मास नहीं है तो इसमें दो मास हैंग कर रहा है एक इधर से यहां पर मैंने कंडिशन दे रखा है कि M1 is greater than M2 मतलब यहां पर जो मास M1 है इस ब्लॉक का जो मास है इस ब्लॉक से ग्रेटर है मतलब इसका अगर इस है आसान सा लोजिक लग रहे रहुगा है कि अगर जैदा होगा नीची आएगा नहीं लित अि आएगा कि 하는데 रहें की स्ट्रिंग लगा हुगा है कि एधिग रहसी बोलो थन देंशन हो Ой हो है तो कि सके मास होता है जो मास होताordon यहां खड़े होगा यहां से चाटा यह नहीं हो आएक है पर सब्सक्राइब करने लिए निचे आ रहा है तो उपर इसको हम अप्लाइक करते हैं तो यहां पर नीचे अगर कोई भी ब्लॉक हैंक करता तो तूसके नीचे लगता है वेट क्या होता है Mg होता है तो यहां पर क्या है M1 इसले मैंने M1 इंटु जी लिख दिया और यहां पर क्या होगा विज रिस्पेक्ट टो ग्रेविटी क्या होगा M2 इंटु जी ठीक है अब इसको अपलाई केरके देखते हैं तो अगर मैं Newton लो लगाता हूं हां Newton सेकेंड लो लगाता हूं तो क्या बोलता है अफनेट इस इक्वल टू एम में होता है तो पहले मैं फॉर्स्ट ब्लॉक भी लगाता हूं एम उन पर लगाता हूं किस पर लगाता हूं क्या होगा तो नीचे कैसी यहां था हला है क्हीच कुन रहा है तो क्या हो जाएगा घ।ependern और या पहन है ना थे तो इससे में पूर्स एक्रोच सब्सक्राइब। तो यह वह पर जा है तो यहां पहों जर्पर आप गपर औहों कि एक ट्री चॉंग दोनों जुक्रादर लगा ठीक है अब दो तो मैनस अब इसे अपरोच कुन कर रहा है एंटू एपरोच कर रहा है एसे में इक्विशन करता हूं तो जब मैं ऐडिंग करता हूं मतलब इसे जब माइनस M2 G is equal to M1 A plus M2 A, ना, A मेरी पास आए, तो मैं इसके common ले लेता हूँ, इसमे में G common लेता हूँ, तो हो जाएगा M1, M1 minus, M1 minus M2, bracket में G is equal to, यहाँ पे A common ले लेता हूँ, दोनुमें A है, तो A common लेता हूँ, M1 plus M2, यहाँ पे A common लेता हूँ, तो इसको इस साइड में लाँँगा, तो हो जाएगा A is equal to M1 minus M2 by M1 plus M2, M1 plus M2, अब यहाँ पे G तो बची है, यह जी, तो A जो होगा, यहाँ से अगर question दिया है, इस प्रकार, मास कुछ दिया, दो, चार मीटर दिया है, तो आप बता सकते हैं कि वहाँ पे acceleration, मतलब A acceleration कितना होगा ना, तो इस formula के recording, लेकिन condition होना चाहिए, condition A है कि 2 ही मास रहेगा, आप 1 और 2, जब 2 ब्लॉक रहेगा, 2 ब्लॉक हैंक करेगा, यह दर से ऐसे कुछ है, ऐसे हैंक कर रहा है, तब जाके यह apply होगा, लेकिन कहीं कहीं होता है, 3-4 ब्लॉक अप्लाई हो जाते हैं, तो यह तो दो ब्लॉक के लिए है, आप आसानी से कर ले जाएंगे, लेकिन अगर आप इस से लगा रहे हैं, ऐसे बढ़िये से अप्रोच करके तो आप आसानी से कर ले जाएंगे, ठीक ना, तो यह acceleration निकला था, इसी को A को मैं इस second equation में put करता हूँ ना, A को जब मैं second equation में put करूंगा, तो यह मेरी पास A आचुका है, मैं यहां पे लिख लेता हूँ, A is equal to M1 minus M2 by M1 plus M2 G, ठीक ना, तो यह मेरी पास A का value निकल के आगए, तो अब इसको मैं पास second equation में put करता हूँ, तो क्या होगा, T minus M2 G is equal to M2, यहां पे put करना है, तो हो जाएगा, M1 minus M2, M1 minus M2 by M1 plus M2 G, ठीक ना, अब देखो, फिर इसको मैं इस साइट बेज देता हूँ, इसको उस साइट बेज़ूँगा, तो इसकी, साइन चेंज हो जाएगा ब्रस ऐस साथ हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, M2 G, minus कि साथ करेंदू, थे कि साथ हो जाएगा, ठीक, धर आ ब्लस कि साथ हो घ e जाएगा मैं यहीं लिख देता हूं प्लस मेरा है तो कोई टिंसन नहीं है अब दो यह मोर यह हो जाएगा इसको मैं अंदर मॉटिप्लाई कर रहा हूं कि तो जाएगा M1 M2 माइनस M2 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 का स्क्वार हो जाएगा आप यह नीचे तो वही है M1 M2 अब यह कंवन स्क्वार है तो इसमें भी जी है तो इसको मैं कोम अड़ी में सीदे डाइरेक्टली यहां तो क्या है ती इस इक्टाइब होगा यहां नीचे M1 प्लस M2 आप देखो M1 M2 इसमें पर डिपलाई करेंगे तो क्या हो जाएगा पहले M1 M2 M1 M2 प्लस M2 M2 यहां M2 का स्क्वेर M2 का स्क्वेर प्लस M1 M2 और यहां माइनस M2 स्क्वेर देहे रखा ना बाई में हो जाएगा M1 प्लस M2 M1 प्लस M2 यह पूरे का G है प्रैकेट में G है अब यहां पे M2 का स्क्वेर और M2 का स्क्वेर कट गया अब देखो M1 M2 M1 M2 टू टाइम आ रहा है तो इसकोन लेख सकते हैं T is equal to 2 M1 M2 यह दोनों में रहेगा बाई M1 प्लस M2 ना इंटू जी जो आपका आगया टेंसन निकल ना टेंसन अगर आपको पता करना है तो दो मास दो ब्लॉक रहेंगे उसकी मास दिया है M1 M2 कुछ इस तरह अगर दिया रहेगा ब्लॉक तो यहां पर निकाल सकते हैं कि यहां पर यह टेंसन कितना होगा इस वाल कुलेंसे और यहां से एक्सेलेशन निकल जाएगा ठीक है अब दो इस तो सिर्फ दो मास के लिए अपलाई होगा तो एक इस पर कुस्च्छन करके दिख बेश कमएं नियूटन यहां पर लेगा और यहां पर कितने लगेगा यह दा यहां फिश कंव फिन ऑद फिप्टी नूटन यहां पर बहुत आशाई सांटेंकि बेड़ यह दस केजी है तो नीचे आने लगेगा तो नीचे अगर इस से हम एक्सडेशन निकाल सकते हैं पहल अब मैं लगाता हूं फाइब कीजी पे ना आप खीच पॉन रहा है ती रो कॉन रहा है फिप्टी न्यूटन ठीट है इस इक्वल टू मास कितना फाइफ इंटू ए तो पता ही अब इसको मैं एड़ करता हूं तो क्या होगा यह कैंसिल आउट होगा तक यहां पर फिप्टी ह हो जाएगा इस इक्वल टू हंड्रेड और फाइब एड़ करना है तो कितना हो जाएगा 105 यह हो जाएगा तो इस इक्वल टू कितना होगा फिप्टी बाई 105 अब एक्सलेशन इतना आया ना अब इसी को मैं यहां पे अपलाई करता हूं सिंपल सा देखना आप कुछ नहीं देखो यहां पर है तो मैं सीधे इस इक्वल टू लिखता हूं कितना है कि एम टू कितना है कि सब्सक्राइब माइनस माइनस फाइफ बाई एम उन प्लस एम कितना फाइव इंटू टेन कितना हो जाएगा यहां पर टेन तो है ही मतलब जी मतलब 10 आप देखो यहां पर कितना हो जाएगा यहां पर कितना वाइनस करेंगे तो 5 तो यह टेन मंटीकला हो कि 50 हो जाएगा और नीचे बंद है तो देखो इक्वल आ रहा ना 50 और 15 यहां पर कितना आजएगा आपको 15 तो यह दोनों से आ रहा है ना वह दोनों से आ रहा है तो इसका मतलब क्या है ना इस फॉर्मूले से आप इसको तो निकाल सकते हैं लेकिन मास्क या रहना चाहिए दो ही रहेगा ना दो ब्लोक रहेगा है एक मस्लिस पुली पर टीक तो तो ऊसे फ्रॉ ब्लॉक रहेंगे तो उस प्रॉब्लम को कैसे अप्रोच करते हैं हा तो मैंने एक question ल एगा find out a t1 t2 ना इसमें बताना है तो ऑसल्पists दिया रहा तो इसमें हम तो क्या क्या क्àiकर ना रधा उपले लेकं अधर दो स्तिंग वह थे एक तो इस से मास्टी ऊपर यहां पे कितना हो गया ? T , महान लेते हैं तो इसको क्या है ? मास्ट लेस के नीचे क्या जाएगा ? T1 AB लेका ? अब यह उपर जा रहा है यह T2 हो गया और यह भी क्यों T2 होगा क्यों होगा क्योंकि यह एक इस्टिंग और दूसरा है इस्टिंग है आप चाहे पहला इसे बाहने चाहे किसी को बाहने उससे मतरब नहीं अब देखो यहां पर क्या लगेगा 1-1-1-1-1-3 पहले किया है अब यहां पर नीचित कीनल लगे है 3 into JUL 3 into 10 किनल ना जोगा 30 तैन यहां पर नीचे 30 निकिनल लग रहा है 30 नीटन के सार्स भास देट भी सो शुकत तुखर कीनल convene यहां पर 20 Newton बस इतना इसमें हम को देखना था तो अगर हम उसके फॉर्मूलेस लगाएं जो मेरे पास A is equal to M1 minus M2 by M1 plus M2 इससे हम कैसे लगाएंगे नहीं यहां बस वो दो तो Newton second law क्या बोलता है हाँ एफनेट is equal to M1 तो एफनेट कितना पहले मैं 1 kg लगाता हूं नीचे से जलता हूं ठीक है 1 kg पी मैं लगाता हूं आप देखो खीच कॉन रहा है अब यहां पर बहुत आसानी सम देख सकते हैं 4 kg अगर इसको एड़ करें तो यह नीचे आएगा ना यह मतलब लॉजिक देख सकते हैं कि यह ब्लॉक जो है दोनों नीचे आएगा यह उपर जाएगा क्योंकि उदर कम है तो अब इसके लगाते हैं तो यह हो जाएगा 10 न्यूटन 10 माइनस क्योंकि खीच रहा है नीचे जारा 10 हो गया माइनस अब रोख कौन रहा है उपर से रोख रहा टीवन उपर से रोख रहा टीवन तो टीवन लिख देते हैं इस इकवर्ड यह में कितना है वह एक इतना है यह तो पता ही नहीं अब यहां पर आपको यह इसी प्रकार आपको सॉल्ब करना अब देखो यहां पर यह नीचे आएगा ना नीचे किस कौन कौन सा फोर्स लग रहा है एक तो 30 न्यूटन लग रहा है एक टीवन की लग रहा है तो 30 प्लस टीवन माइनस अब खीच ऊपर से कौन रोग रहा है उसे टीटू इस इक्वल टू एम ए मास ए मास ए सॉरी मास 3 एक्सलेशन ए मतलब 3 ए तेक ना अब मैं लगाता हूं टू के जीपर तो अब खीच कौन टीटू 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 माइनस रोग 20 न्यूटन अब बहुत आसानी सब कर ले जाएंगे टू यह हो जाएगा है अब इसे एड़ करते हैं तो इसे एड़ करेंगे टीवन टीवन कैंसिल आउट टीटू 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 कैंसिल आउट ठेक रहा है एक टेन 30 और 1040 हो गया 236 टूफ 10 10 by 3 यह जाएगा ना मीटर पर सेड़ स्कॉयर तो एकसलेरिशन इतना आगया अब इसे को किसे में पूट कर देते हैं तो किसमें करते हैं टीवन टीटू पता करना है तो पहले टीवन के लिए इसमें पूट करते हैं तो किनना है 10 माइनस टीवन पहला केस लेते ह ओने अब यहां पर इसको माइनस की उन धिन गाल कुण जाएगा तो यहां से माहीनस से माइनस कन सी राक हो जाएगा तो देखते हैं टीटू निकालना है इसमें पूट कर देते हैं तो टीटू निकल जाएगा यहां से टीटू इस इक्वल टू यहां पे 20 है 20 को उस साइड में भेज देता हूं तो जाएगा टू इन्टू एह एक इना दिया हुआ है 10 वाई 3 प्लस के साथ उस आइड माइनस प्लस प्लसे साथ जाएगा 20 अब यहां पर । इस इक्वल टू आप 20 बाई 3 प्लस टू यहां पर टीटू निकल के आ जाएगा एक त्यटी वाई 3 नूटन तो इस तरह आप किसी भी प्रॉब्लम को एप्रोच कर सकते हैं तो ऐसे जो सिंबल से प्रॉब्लम होते हैं आप आसानी से एसे कर ले जाएंगे तो आप ये वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और लाइक करके जरूर जाएए तो ठैक्स वाचि मलते हैं एक और मज़ेदार वीडियो के साथ